ET now Swadesh पर मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं क्लोजिंग कॉल्स और मेरे साथ मेरे सहयोगी डिम्पी कालरा भी मौजूद हैं और अगले एक घंटे हम आपको बताएंगे कि आज क्लोजिंग के लिहाज से रणनीति क्या होनी चाहिए और इसी के साथ हमारे साथ एक्सपर्ट भी शामिल होंगे जो कि आपको बताएंगे कि आखिरी एक घंटे के लिए ट्रेड के मौके कहां पर दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर रखेंगे कि आज शो में क्या कुछ खास होगा। आगे अगले एक घंटे हम दो बजकर पैंतीस मिनट पर आपके लिए लेकर आएंगे क्लोजिंग ट्रेड्स। दो बजकर पचास मिनट पर ऑप्शंस के चैंपियन, जिसमें कि आपको बताएंगे ऑप्शंस की कुछ बेहतरीन रणनीति। तीन बजे मार्केट एट थ्री सेगमेंट, जिसमें कि आपको बताएंगे कि खबरों के चलते एक्शन कहां पर देखने को मिल रहा है। सवा तीन बजे शुरू करेंगे B T S T S T B T trade और तीन बजकर बीस मिनट पर नजर होगी उन इवेंट्स पर जहां पर कि आ, कल के कुछ अहम इवेंट्स होंगे जो कि हम आपको एक एक करके बताएंगे। लेकिन चलिए बाजार पर नजर डालें तो आज प्राइवेट बैंकिंग शेयरों से सहारा और हम देख रहे हैं कि Bank Nifty अब तीन सौ बासठ अंक ऊपर आ चुका है इक्यावन हजार के बेहद करीब और निफ्टी में भी शानदार रिकवरी देखने को मिल रही है चौबीस हजार आठ सौ के पार और उसी लेवल को होल्ड करने की कोशिश निफ्टी इस वक्त कर रहा है। आ, सबसे पहले आपके स्क्रीन पर रखेंगे बाजार से जुड़ी आ, कुछ खास बड़ी बातें। निफ्टी की बात करें तो नीचे से 130 अंकों का सुधार 24,900 के पास। Bank Nifty में करीब 370 अंकों का उछाल और आज सपोर्ट मिल रहा है प्राइवेट बैंकिंग शेयरों से। एफएमसीजी शेयरों में खरीदारी है, एचयूएल करीब तीन परसेंट ऊपर, रेलवे शेयरों पर दबाव, जुपिटर वेगन्स और रेलटेल जैसे स्टॉक्स यहां पर आज वीकनेस देखने को मिल रही है। तो ये हैं इस वक्त के बड़ी बातें बाजार से जुड़ी और सेकंड सेक्टर में एक्शन आज दिखाई दे रहा है, ये भी हमने आपके सामने रखा। लेकिन आरडीपी आज काफी अच्छा सुधार निचले स्तरों से चौबीस हजार नौ सौ के पास अब निफ्टी आ चुका है। Bank Nifty में भी अब तीन सौ बासठ अंकों की रिकवरी। जब सुबह हम खुले थे तो क्या लग रहा था ऐसी रिकवरी आएगी आज?
चांसेस था पूजा, जैसे हमने आपको सुबह भी बात कहा था कि हाँ दो लॉट, दस में से दो लॉट की पोजीशन ज़रूर बना लो, क्योंकि आपका कंफर्ट फैक्टर अगर आप भी साथ में सुन रहे थे तो आपको भी ये बात नोटिस हो रही होगी। दूसरा पॉइंट हमने ये भी कहा था कि Bank Nifty ज़्यादा अच्छा चलेगा, उसका हमने एक पुट कॉल रेशियो आपको नोटिस करवाया था, वो था 0.60 और 0.50 पे ओवरसोल्ड होता है। तीसरा पॉइंट आपको ये भी बताया था कि अभी जल्दबाजी मत करना, क्योंकि अभी फर्स्ट डे हो सकता है रिकवरी का मिले। देखिए मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ फिर से, शुक्रवार को अगर आप मार्केट की क्लोजिंग देख के गए हैं और आपने ग्लोबल मार्केट्स चेक किया हुआ है तो आप ये बात समझ लीजिएगा, आपको यकीन नहीं हो सकता था कि सोमवार को ऐसा होगा। और सोमवार को जब मार्केट खुले उसके बाद से डैमेज काफ़ी हद तक कंट्रोल करने की प्रोसेस बाजार ने शुरू की है। तो फ़र्क कहाँ पे है? फ़र्क ये है कि कोई भी चीज़ ठोस नहीं है। शुक्रवार को जैसे हमारे साथ सुबह मेहमान जुड़े थे अंशुल जैन, वो भी बता रहे थे कि उनको भी उम्मीद नहीं थी कि पच्चीस हज़ार टूट जाएगा। पच्चीस हज़ार टूटा, ना केवल टूटा बल्कि 900 पॉइंट Bank Nifty को नीचे आना पड़ा। Bank Nifty अपने 50 500 से इक्यावन पाँच सौ वाले जो पूरा ब्रैकेट है उसके लोअर ब्रैकेट पे आके जाके बंद हुआ।
और निफ्टी ने भी चौबीस आठ सौ को जाके रोका अपने पास आके। आज भी देखो सुबह से मेहनत कितनी हो रही है सिर्फ चौबीस आठ सौ को रोकने की। चौबीस पॉइंट होते कुछ नहीं है, देखा जाए तो एक ही मिनट में साफ कर देगा निफ्टी उसको। चौबीस हज़ार के इंडेक्स में चौबीस point zero point zero one percent है, है ना। तो लेकिन फिर भी मार्केट कर क्या रहा है कि थोड़ा अपने आप को रोकने की कोशिश दे रहा है, मैसेज दे रहा है। ये फर्स्ट डे ऐसा होगा फ्राइडे के बाद, या फिर मैं बोलूँगा मंडे का डे ऐसा है जहाँ पर मार्केट का एक अटेम्प्ट दिख रहा है। अटेम्प्ट फेल है या पास है, वो जो पुराने रेजिस्टेंस हैं जो पहले सपोर्ट हुआ करते थे वो अब रेजिस्टेंस में तब्दील हो चुके हैं। आपको पता है टेक्निकल्स का बेसिक फंडा है ये। जब तक वो पार नहीं होंगे तब तक आप ठीक हो गए ऐसा कहना मुश्किल है। सर वो लेवल्स कौन से हैं पता कैसे चलेगा? तो पहला निफ्टी का बनता है पच्चीस हज़ार, Bank Nifty का कंफर्मेशन के साथ बनता है इक्यावन दो सौ। जब तक आप इक्यावन दो सौ और पच्चीस हज़ार नहीं आओगे तब तक ये डर हमेशा बना रहेगा कि आप कभी भी किसी भी रूप में फिसल सकते हो। ये डर क्या पहले से कम हुआ है जी? हाँ, पहले से कम हुआ है। आज भले मार्केट्स पॉइंट्स में नहीं जीत रहा बहुत ज़्यादा, लेकिन कन्विक्शन में जीत रहा है। ये कैसे पता लगा जी? ये पता लगा आपको एडवांस डिक्लाइन की रेशो से, और ये पता आपको लगा कि विक्स से। आप एक बार जरा एडवांस डिक्लाइन की रेशो और वॉलेटिलिटी इंडेक्स भी दिखाओ। आज विक्स बहुत ज़्यादा हमारा मार्केट बढ़ा हुआ नहीं है, लेकिन विक्स एक्स्ट्राऑर्डिनरी टूटा हुआ है। आप ये सोचो कि सात परसेंट वॉलेटिलिटी इंडेक्स बढ़ा था तब बाजार को ढाई सौ पॉइंट्स देने पड़े और बैंक निफ्टी को हज़ार पॉइंट देने पड़ गए। आज इंडिया विक्स करीब पाँच परसेंट डेज लो टेस्ट कर रहा है। तो फियर इन द मार्केट कम हो रहा है क्योंकि हम क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहे हैं और हम अच्छे नंबर्स लेके क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहे हैं, इसलिए फियर इंडेक्स नीचे आ रहा है। ये थोड़ी वॉलेटिलिटी कम कर देगा बट आपको सेफ्ट जोन में डाल के जाएगा। लेकिन मैं फिर से रिपीट कर दूं, जब तक आप पच्चीस हज़ार को वापस पाओगे नहीं, क्लोज नहीं करोगे, ये डर हमेशा बना रहेगा कि आप फिर से फिसल सकते हो। दूसरा पॉइंट इक्यावन हज़ार दो सौ का कंफर्मेशन बैंक निफ्टी से भी चाहिए क्लोजिंग बेसिस पर। एक और पॉइंट मैं नोटिस कराता हूं, फिर हम आते हैं बड़े शेयरों पे कि उनका महकमा क्या कर रहा है। अगर आज आप सुबह से ही देख रहे हो तो जो जहां पे खड़ा था वो वहीं ही खड़ा है। उन्होंने ना आपकी हेल्प की ना ही आपको ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। दिखाओ आप जरा रिलायंस इंडस्ट्रीज, दिखाओ आप जरा H D F C bank, दिखाओ T C S, Infosys, H U L और l&T, जो छः शेयर्स की जोड़े हम दिखाते हैं आपको, क्योंकि इनके पास 50 परसेंट से ज़्यादा की वेटेज है मार्केट की। देखोगे आप रिलायंस 14 से लेके 36 यानी कि 20 रुपए में फंस गया, ये 31 से लेके 46 यानी कि 10-20 रुपए में ये फंसा हुआ है। इन्फोसिस 90 से लेके 21-20 रुपए के अंदर ये फंसा हुआ है। दिखाओ टीसीएस, टीसीएस दिखाओ, रिलायंस तो देख लिया, टीसीएस दिखाना और साथ में एचयूएल और l&T भी दिखाओ।
ठीक, टीसीएस दिखाओ, टीसीएस लिखो एक बार आएगा। ठीक है, अड़तालीस से लेकर सतासी, चालीस रुपए की रेंज में ये फंसा हुआ है। एचयूएल है अड़तीस से लेके, ये क्या है, अड़तीस से लेके अड़तीस, सौ रुपये की रेंज है, तो उसमें अट्ठासी रुपये ये चेंज है, एक एफएमसीजी वाला चेंज है। ठीक, एक एफएमसीजी यानी कि एचयूएल को छोड़ दिया जाए तो कोई भी शेयर का आज ब्रेकआउट ब्रेकडाउन भी नहीं हुआ। तो उन्होंने क्या किया, ना आपकी हेल्प की, ना ही आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। डिफेंसिव शेयर्स का चलना भी इंडिकेट करता है कि मार्केट के अंदर स्लो एंड स्टडी मूवमेंट आएगी, यू शेप रिकवरी हो सकता है, वी शेप रिकवरी के चांसेस कम है। तीन इंडाइसिस भी नोटिस करवा देता हूँ स्क्रीन पर। पहला एफएमसीजी, सुबह भी आपको नोटिस करवाया था कि इसके शेयर्स को छोड़ना नहीं, इसमें आपको अच्छे ट्रेड मिलेंगे। दूसरा हमने बताया था आपको आईटी का, तीसरा आपको बताया था फार्मास्यूटिकल्स का। अगर आप चेक करना चाहेंगे तो यहाँ पे अभी भी आपको अच्छे ट्रेड मिल जाएंगे, और हो सकता है जब हमारे साथ अभी मेहमान जुड़ेंगे तो वो सारे भी आपको उन्हीं में से कुछ छांट पीट के आपको ट्रेड अभी भी नोटिस करवाएं। ठीक है जी, तो कुल मिला के मार्केट के अंदर वैसी कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी चीज़ ये है कि हम इक्यावन हज़ार के लेवल के आसपास आ गए हैं with the help of a bank Nifty के कुछ एक मेन कंटेंडर, जिसमें से आईसीआईसीआई का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है आज रोकने में। आज हमने आपको तीन शेयरों को सुबह सुबह कहा था कि नोटिस करना। फर्स्ट एचडीएफसी सिर्फ खड़ा रहे, आईसीआईसीआई चलता रहे और एसबीआई गिरने से बंद हो जाए तो आपका काम बन जाएगा। तीनों शेयर्स दिखाओ। आईसीआईसीआई अभी भी चल रहा है, सुबह छः रुपये से पकड़ा था, चौबीस रुपये हो चुका है। दूसरा शेयर एचडीएफसी, वो ना चला ना टूटा, सिर्फ चार रुपये। तीसरा शेयर था एसबीआई, सुबह गिर गया था लेकिन उसके बाद उसके अंदर ज़्यादा तेज़ गिरावट नहीं आई, उसने अपने आप को रोक लिया। दिखाओ प्रोड्यूसर साहब, आईसीआईसीआई पे क्यों रुक गए आप? एसबीआई भी दिखाओ और एचडीएफसी भी दिखाओ। खैर एनी how, जब आप दिखाओगे सो दिखाओगे। मैं मेहमानों को अपने साथ जोड़ लेता हूँ इन बिटवीन। आदित्य अरोड़ा, सुमित मूलचंदानी, श्रीकांत चौहान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। आदित्य अरोड़ा आपसे कर रहे हैं शुरू। जो भी हमने लेवल्स और जो भी हमने डाटा भी सामने रखा है, एक बार अगर आपका व्यू पॉइंट चाहते हैं उस पर, अगर आप इसमें कुछ और जोड़ना चाहते हैं, हमारे से कहीं गलत कैलकुलेशन हो उसको ठीक करना चाहते हैं, तो पूरी फ्रीडम है आपके पास। और अगर आपका भी कोई एनालिसिस है तो वो भी आप जोड़ दीजिएगा। पहले इंडाइसिस बताइए, फिर स्टॉक्स पे आएंगे sir. Good good afternoon.
Very good afternoon to you and to everyone. देखिए, आपने कोई गलती नहीं करी, आपका एनालिसिस तो uh, हम हम भी बहुत सीखते हैं आपसे, और आपका एक डेटा ओरिएंटेड अप्रोच है और uh, आपके व्यू के साथ मेरा व्यू एकदम uh, मैं अग्री करता हूँ, क्योंकि uh, आज जिस हिसाब से आईसीआईसीआई बैंक ने uh, बाजार को अच्छे से लिफ्ट किया है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन है। तो जब तक आईसीआईसीआई बैंक का वन टू डबल जीरो का लो नहीं टूटता तो वो एक सपोर्ट बाजार को ऐड ऑन कर सकता है। और सेकंड एसबीआई की आपने बात करी, एसबीआई भी एक काफी हैवीवेट है बैंक निफ्टी में, तो जब तक उसके लो भी ब्रीच नहीं होते तो वो भी बाजार को एक अच्छा सपोर्ट दे सकते हैं। तो बिल्कुल अगर निफ्टी बैंक निफ्टी की अगर हम बात करें तो एक लेवल बेस्ड अप्रोच रखना चाहिए। निफ्टी पे जो सपोर्ट है वो है twenty four thousand eight hundred। जब तक twenty four eight hundred breach नहीं होता तब तक बाजार पे एक न्यूट्रल से बेरिश, न्यूट्रल से बुलिश व्यू रख सकते हैं, बेरिश व्यू नहीं रखना चाहिए। और बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ ज्यादा है compare to Nifty. Bank Nifty में लेवल बेस्ड बात करें तो सपोर्ट है फिफ्टी थाउजेंड का। जब तक फिफ्टी थाउजेंड ब्रीच नहीं होता तब तक बैंक निफ्टी पे पॉजिटिव नजरिया बना सकते हैं। और compare to Nifty, bank Nifty में मोमेंटम है जो निफ्टी में अभी लैकिंग है, तो बैंक निफ्टी में तेजी का भी ट्रेड बनाया जा सकता है with stop loss of fifty thousand और टारगेट रहेगा फिफ्टी टू थाउजेंड से लेके फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड।
ठीक है, तो ये है नजरिया बाजार पर। लेवल्स भी आपको बता दिए गए हैं। इस बीच देखिए बैंक निफ्टी में तेजी आई और इक्यावन हजार के पार इस वक्त बैंक निफ्टी कारोबार कर रहा है और निफ्टी में भी हम देख रहे हैं कि उससे निफ्टी को भी एक सपोर्ट मिल रहा है और निफ्टी में भी हम देख रहे हैं कि करीब पचास अंकों की तेजी आई, चौबीस हजार नौ सौ के पास इस वक्त निफ्टी ट्रेड कर रहा है। बैंक निफ्टी देखिए चार सौ अंक अब ऊपर कारोबार कर रहा है। आ, इस तेजी में ट्रेड के मौके कहां पर नजर आ रहे हैं ये भी समझ लेते हैं और वक्त है जानने का क्लोजिंग ट्रेड्स। सुमित, पहले आपसे शुरुआत करेंगे, बताइए कहां पर देख रहे हैं आप ट्रेड के मौके?
Hi, good afternoon to all. तो यहाँ पे देखिए मार्केट ने अच्छी खासी रिकवरी दी हुई है आज के सेशन में। अगर देखें तो पच्चीस हजार बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा सस्टेन होने के लिए, लेकिन कुछ स्टॉक्स हैं जो अपना एक रेंज ब्रेकआउट दे रहे हैं, तो दो बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे दिख रही है। जो पहला स्टॉक रहेगा वो रहेगा एसीसी का। देखिए एसीसी ने अपने पिछले दो दिन का जो रेंज था उसको ब्रेकआउट दिया है और अब डेज के हाई के नियर बाय ही ट्रेड हो रहा है, तो हमें लग रहा है कि यहाँ पे आप एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। Current market price is around two four six zero, stop loss maintain करेंगे टू थ्री एट जीरो का for the target of two six two four and two seven two zero. जो दूसरा रहेगा वो रहेगा एलेम्बिक फार्मा एपीएल लिमिटेड। देखिए यहाँ पे भी अच्छा खासा एक रेंज बना हुआ था, अपर लाइन अपर अगर आप एक ट्रेंड लाइन बनाएंगे तो उसका एक ब्रेकआउट आया हुआ है। वॉल्यूम पिछले अगर आज का देखेंगे तो काफी अच्छा एक वॉल्यूम ब्रेकआउट था फर्स्ट सेशन में। तो यहाँ पे वन वन एट जीरो का करंट मार्केट प्राइस है, बाय कीजिए, स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे <clears throat> वन वन फोर जीरो का और अपसाइड में हमारा जो टारगेट रहेगा वो one two six eight and one two nine four का रहेगा।
ठीक है, तो एलेम्बिक फार्मा एसीसी दोनों में तेजी करने की सलाह। एलेम्बिक फार्मा में बारह सौ अड़सठ और बारह सौ चौरानवे के लक्ष्य के लिए आप तेजी करके चल सकते हैं। आज सिलेक्टेड फार्मा स्टॉक्स में हम देख रहे हैं कि तेजी बन रही है, वहां पर आप नजर रखिए। चौबीस हजार नौ सौ के पास अब Bank Nifty इस वक्त कारोबार कर रहा है, तो दोनों ही इंडाइसेस में अच्छी तेजी। इस बीच श्रीकांत चौहान भी हमारे साथ मौजूद हैं। श्रीकांत जी, धन्यवाद समय देने के लिए। बताइए आप कहाँ पर देख रहे हैं ट्रेड के मौके?
या गुड आफ्टरनून एवरीवन। तो देखिए, मुझे लगता है कि uh, बिल्कुल जो मार्केट है वो एक शायद पुल बैक मोड में आ सकता है और अगर ये पुल बैक मोड में अगर आता है तो जितने भी टेक्निकली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है जिनमें हमने काफी अच्छा ट्रेंड देखा था पिछले 10-15 दिनों में, आई थिंक उन्हीं में वापस से एक रिबाउंड बनेगा और उन्हीं स्टॉक्स के सहारे हम कुछ इस मार्केट में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के मौके बना सकते हैं या तो कुछ ट्रेड्स ले सकते हैं। सबसे पहले मुझे अच्छा लग रहा है बायोकॉन, जिसने काफी बड़ा टेक्निकल ब्रेकआउट का फॉर्मेशन बनाया था पिछले दो या तीन दिन पहले, लेकिन अभी उसमें गिरावट आई थी क्योंकि वो एफ एन ओ बैन में आ गया था। हमें लगता है कि कैश में अभी भी इसमें पोजीशन बनाई जा सकती है। आज काफी अच्छी रिकवरी हमने देखी है। थ्री सिक्सटी थ्री का स्टॉप लॉस रखे, करंट लेवल से इसमें लॉन्ग की पोजीशंस बनाए। हमें लगता है कि ये स्टॉक 400 के लेवल्स को आने वाले कुछ दिनों में क्रॉस कर सकता है। तो ये जो ट्रेड है वो कम से कम तीन से पांच दिन के ट्रेड्स है, क्योंकि वेरी शॉर्ट टर्म में हमें लगता है मार्केट काफी वॉलेटाइल रहेगा। तो स्टॉप लॉस फॉलो कीजिए और गुड टिल स्टॉप लॉस का ट्रेड बना के आप इसमें काम कर सकते हैं। साथ ही साथ मुझे लगता है कि जियो फाइनेंस ये भी एक स्टॉक ऐसा है कि जहां पे हमने एक बड़ी तेजी देखी थी और एक बड़े वॉल्यूम के साथ एक बड़ा टेक्निकल ब्रेकआउट इसमें बना था। अब वापस से मार्केट में करेक्शन है तो ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है। हमें लगता है काफी डिसेंट लेवल्स पे आ चुका है, 335, 336 के लेवल्स पे इसे लॉन्ग करें। स्टॉप लॉस यहाँ पे रखे तीन सौ पच्चीस रुपए का और टारगेट्स नजर आते हैं 355 से लेकर 365 के। तो जियो फाइनेंस के साथ साथ बायोकॉन, ये दो स्टॉक्स में हम कुछ करंट लेवल से लॉन्ग की पोजीशंस बना सकते हैं। शॉर्ट की पोजीशंस बनाने में दिक्कत यही है कि मार्केट 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज का काफी नजदीक है और साथ ही साथ मार्केट में हमने काफी बड़ा सेल ऑफ शुक्रवार के दिन देखा था। तो हमें लगता है कि शायद इसमें एक पुल बैक ट्रेंड बनेगा, तो इससे बेटर है कि इस लेवल पे कुछ लॉन्ग के कॉन्ट्रा ट्रेड्स लिए जा सकते हैं।
बिल्कुल, तो बायोकॉन ये तीन से पाँच दिनों का के लिए पोजिशनल ट्रेड आपको दिया है, इस पर नजर रखिए। और जियो फाइनेंस 355 से 365 के टारगेट्स के लिए आप तेजी करके चल सकते हैं। फार्मा स्टॉक्स हमारे एक्सपर्ट के रडार पर, बायोकॉन अभी श्रीकांत जी सुझा रहे थे, सुमित जी ने एलेम्बिक फार्मा दिया जिसमें कि करीब सात परसेंट की तेजी आ चुकी है। आदित्य, अब आपके पास आएंगे, आपके ट्रेडिंग आइडियाज ही बताइए।
अ, देखिए, एक सेक्टर जो काफी टाइम से आउट परफॉर्म कर रहा था, बाजार के घटते ट्रेंड के साथ भी एक अच्छी स्टेबिलिटी और रिलेटिव स्ट्रेंथ दिखा रहा था, वो है एफएमसीजी बास्केट। मैंने उसमें से एक स्टॉक चुना है आईटीसी। आईटीसी पे बुलिश व्यू नजरिया बुलिश व्यू रहेगा, तो इसको बाय किया जा सकता है five one two point two five में। स्टॉप लॉस रहेगा फोर नाइन्टी फाइव का और टारगेट रहेगा फाइव फोर्टी से लेके फाइव फिफ्टी का।
ओके, तो आईटीसी पर तेजी की सलाह 540, 550 के लेवल्स के लिए। आदित्य, एचयूएल में जो ये तेजी आई है, क्या उस पर कुछ व्यू बन रहा है आपका? जिसने ट्रेड के लिए लिया होगा, आप क्या प्रॉफिट बुक करके निकल जाएं या इसमें ये तेजी कंटिन्यू हो सकती है?
देखिए, बहुत शानदार स्टॉक पकड़ा है आपने, क्योंकि बहुत हाई क्वालिटी स्टॉक है, फंडामेंटली अच्छा, टेक्निकली अच्छा, बाजार की करेक्शन में भी स्लोली इंचअप कर रहा है और आज जो आया है वो एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, मोमेंटम का साइन है, तो बिल्कुल इसके साथ बने रह सकते हैं। ये रैली और कंटिन्यू हो सकती है टुवर्ड्स लेवल लाइक 2950 से लेके 3000। थोड़ा सा 3000 पे कॉल राइटर्स एक्टिव है तो धीरे धीरे आ सकता है, बट स्टॉक पे नजरिया पॉजिटिव है।
स्टॉक पे नजरिया पॉजिटिव जिनके पास है वो अभी भी बने रहिए स्टॉक में। एचयूएल तीन परसेंट ऊपर अब आ चुका है। आ, इस बीच बैंक्स में भी कुछ एक एक आध ट्रेड समझ लेते हैं, क्योंकि Bank Nifty इक्यावन हज़ार के ऊपर है। आईसीआईसीआई बैंक में इसमें तेज़ी आ रही है, दो परसेंट ऊपर आईसीआईसीआई बैंक। जितने भी प्राइवेट सेक्टर बैंक है इसमें कोटक देखिए, इंडसइंड, एक्सिस बैंक, सभी इस तेज़ी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और शानदार तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है इस वक्त प्राइवेट बैंकों में। सुमित जी, क्या नज़रिया बन रहा है? काफ़ी अच्छी तेज़ी और लगभग सभी स्टॉक जिनके अभी हमने नाम लिए, एक्सिस, आईसीआईसीआई, कोटक और इंडसइंड अपने दिन के ऊपरी स्तर पर कारोबार कर रहे हैं। कोई ट्रेड लेना चाहिए यहाँ पर?
सॉरी, देखिए आईसीआईसीआई ने काफी अच्छा रन दे दिया है। अगर इंट्राडे की बात की जाए तो यहाँ पे अगर फ्रेश अपॉर्चुनिटी देखें तो कोटक बैंक में है। देखिए कोटक बैंक ने एक अच्छा खासा अपना बेस बनाया हुआ है 1760 के करीबन। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बेस ब्रेकआउट का स्टॉक बन चुका है, तो यहाँ पे 1790 का करंट मार्केट प्राइस है। बाई कीजिए with the stop loss of 1764 for the target of 1827 and 1850।
ठीक है, ठीक है, तो ये है सलाह आईसीआईसीआई बैंक पर, यहाँ पर आप तेजी करके चल सकते हैं। नज़र बार बार जारी है एफएमसीजी और कंजम्पशन पैक पर ही। आ, इसमें अल्कोहल सेगमेंट देखिए, यूनाइटेड स्पिरिट्स अब तीन परसेंट ऊपर है, यूनाइटेड ब्रेवरीज में करीब तीन परसेंट की तेजी है। कंजम्पशन पैक में ही देखें आ, तो डाबर ऊपर है, गोदरेज कंज्यूमर का स्टॉक अब दो परसेंट ऊपर आ चुका है, तो काफ़ी शानदार तेज़ी यहाँ पर दिखाई दे रही है। श्रीकांत जी, यूनाइटेड स्पिरिट्स तीन परसेंट ऊपर, क्या कोई ट्रेड लेना चाहिए यहाँ पर?
अ, तो देखिए यहाँ पे अगर हम यूनाइटेड स्पिरिट मैकडॉवल की अगर बात करें तो इसमें भी काफी अच्छा फॉर्मेशन बना है और इनफैक्ट एक काफी सस्टेन्ड और अपवर्ड ट्रेंड में ये कन्वर्ट हो चुका है। हमें लगता है कि ये स्टॉक जैसे आज, अ, मार्केट की पुल बैक के साथ ऑल टाइम हाई के नजदीक आ चुका है। इसमें और भी तेजी बन सकती है और ये स्टॉक कम से कम सत्रह सौ रुपए तक जा सकता है। करंट लेवल से भी मुझे लगता है कि अगर कोई लॉन्ग की पोजीशंस बनानी है तो बिल्कुल बनाई जा सकती है। मार्केट चूंकि काफी वॉलेटाइल है, अगर स्टॉप लॉस रखना है तो आप 1475 का स्टॉप लॉस मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा, क्योंकि 1475 के नीचे अगर ये जाता है तो वापस इसमें कंसोलिडेशन या कुछ साइडवेज सॉर्ट ऑफ एक्टिविटी देखने मिलेगी। बट अगर इसमें मार्केट में अगर पुल बैक का अगर ट्रेंड बढ़ता है तो ये स्टॉक 1700 के करीब जा सकता है, बट मिनिमम सोलह सौ, सवा सौ, साढ़े सोलह, साढ़े सोलह सौ के करीब भी जा सकता है। तो करंट लेवल से बिल्कुल इसे लॉन्ग किया जा सकता है, या तो अगर इसमें इन्वेस्टमेंट्स हो तो बिल्कुल इसमें बने रहे।
है तो बने रहिए और अगर करंट लेवल पर खरीदारी करनी है तो भी अच्छा लग रहा है ये स्टॉक यूनाइटेड स्पिरिट्स का, आ, बने रहिए। दिन के ऊपरी स्तर पर तीन परसेंट ऊपर इस वक्त ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। लेकिन क्योंकि आज सुबह से ही हम एफएमसीजी शेयरों पर बात कर रहे हैं, बाजार गिरावट में, बाजार में दबाव है, लेकिन इस बीच भी एफएमसीजी शेयर में दम दिखाई दे रहा है। और अगर बात करें इस साल 2024 की तो एफएमसीजी इंडेक्स 12 परसेंट बढ़ चुका है। अब इसके पीछे की वजह क्या है, वैल्यूएशंस वाइज स्टॉक्स कैसे नजर आ रहे हैं, पूरी रिसर्च लेकर हमारे साथ शरद दुबे मौजूद हैं। शरद बताइए।
जी बिल्कुल, आप देखें निफ्टी एफएमसीजी इंडेक्स एकमात्र सेक्टोरल इंडेक्स है जो सितंबर के महीने में ग्रीन रिटर्न्स यानी कि पॉजिटिव रिटर्न्स देखने मिली है। बाकी सब सेक्टर्स में जो है गिरावट आई है। एंड ऑफकोर्स इस साल भी देखें तो निफ्टी एफएमसीजी इंडेक्स 12 परसेंट बढ़ा है। लेकिन एफएमसीजी स्पेस में जो है क्यों एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी देखने मिल रही है या यहाँ पे बुलिशनेस क्यों देखने मिल रहा है? स्टॉक्स भी आज दिन के ट्रेड में देखें तो टॉप गेनर्स जो है रहे हैं पूरे सेगमेंट में आज दिन के ट्रेड में। तो ऑफकोर्स सबसे पहला बात है कि डिफेंसिव है, एक टाइप से डिफेंसिव प्ले है। तो यहाँ पे जो है ऑफकोर्स जब अनसर्टेनिटी आती है तो उसके कारण जो इन्वेस्टर्स यहाँ पे आते हैं एफएमसीजी स्पेस में। इसके अलावा ग्रामीण डिमांड, इसकी रिकवरी भी बहुत स्ट्रांग हुई है, पिछले एक दो क्वार्टर से हमें ये देखने मिली है। और इंटरेस्टिंगली जो रिकवरी हो रही है उसके साथ साथ त्यौहार का भी जो एक बड़ा जो है डिमांड वो भी देखने मिल रहा है। और ऑफकोर्स दो साल से जो लोअर बेस के आंकड़े की बात करें तो इस बार जो है एक अच्छी ग्रोथ देखने मिल सकती है। मानसून की औसत के बारे में बात करें तो ऑफकोर्स आईएमडी और ये बड़े ऑर्गेनाइजेशंस भी कहे हैं कि ऑफकोर्स अगस्त के महीने अबव नॉर्मल मानसून थे और सितंबर में भी देखें तो यहाँ पे भी अबव नॉर्मल मानसून देखने मिल सकता है। और आखिर में जो कमोडिटी की कीमत है उसमें भी हम बात करें तो वहाँ पे भी गिरावट आया है। पाम ऑयल ले लीजिए या आप कहिए तो पाँच से दस परसेंट तो इसी हफ्ते सॉफ्ट कमोडिटीज़ ग्लोबली भी गिरावट हुई है। तो उसका जो इम्पैक्ट है अच्छे मार्जिन्स देखने मिलती है एफएमसीजी कंपनीज़ को लेके। अगर बात करें तो आज भी तीन अहम न्यूज़ फ्लोज आई हैं जिसको मैं पॉइंट आउट करूंगा। मैरिको एपकॉस नेचुरल की पूरी तरह अधिग्रहण कर लिया है, चालीस परसेंट से साठ परसेंट ज़्यादा एक्विजिशन किया है, ऑलमोस्ट सेवेंटी करोड़ का टोटल एक्विजिशन आपको देखने मिल रहा है। ब्रिटानिया की बात करें तो महाराष्ट्र की प्लांट की क्षमता उसको लगभग 36 परसेंट बढ़ा दिया गया और यहाँ पे जो टोटल निवेश किए हैं वो 300 करोड़ के रुपए के लिए किए हैं। लेकिन आज जो आपको देखना चाहिए, जो आज इंपॉर्टेंट स्टॉक है जहाँ पे अच्छी मूवमेंट आ रही है वो है एच यू एल। यहाँ पे जो है एच यू एल पे नज़र है। यहाँ पे जो आइसक्रीम बिजनेस की जो बात है वहाँ पे कंपनी ने एक कमेटी बना ली है। अब यहाँ पे जो है ऑफकोर्स कुछ पोटेंशियल या वैल्यू लॉक इन देखने मिल रही है। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो इनके ग्लोबल पेरेंट थे यूनिलीवर ऑलरेडी अनाउंस कर दे कि 2025 एंड में वो अपनी आइसक्रीम बिजनेस को डाइवेस्ट करेंगे। तो ऑफकोर्स यहाँ पे तो देखा जाए तो सिर्फ तीन परसेंट ही रेवेन्यू का कॉन्ट्रीब्यूशन है, बट यहाँ पे थोड़ी रिस्ट्रक्चरिंग हो सकती है और अपने नॉन कोर एसेट्स की बिकवाली कर सकते हैं। अब वैल्यूएशंस क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है ना। ऑफकोर्स जनरल स्ट्रीट का कंसेंसस रहता है कि एफ एम सी जी स्टॉक से valuations always on the higher side रहते हैं। तो H U L, Nestle, consumer, Britannia, Dabur, ये सब जो है 50 के पी पे 12 मंथ फॉरवर्ड पे जो है ट्रेड कर रहे हैं। और इस साल अगर बात करें जो सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस आई है एफ एम सी जी स्टॉक्स में, उसमें कोलगेट पामोलिव, आपके आप मैरिको, डाबर जैसे स्टॉक्स जो है इस लिस्ट में शामिल होते हैं। लेकिन ओवरऑल एफएमसीजी स्पेस में जो है बहुत पॉजिटिव ट्रिगर्स देखने मिल रहे हैं और इसके कारण जो है इस महीने और आज दोनों ही समय में जो है आप देख सकते हैं कि आपके टॉप सेक्टोरल गेनर आपके एफएमसीजी पैक हैं।
हम्म बिल्कुल, तो ये कुछ चार पांच ट्रिगर्स अभी शरद ने हाईलाइट किए। Thank you so much Sharad आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए। तो ग्रामीण डिमांड में रिकवरी, त्योहारों पर मजबूत डिमांड, अच्छा मानसून और कमोडिटी कीमतों में भी कमी आई है, जिससे कि एफएमसीजी स्टॉक्स को सपोर्ट मिल रहा है। हालांकि जब आपको ध्यान होगा इलेक्शन के नतीजे आए और जब बजट आया तभी से ये पूरा का पूरा जो स्पेस है एफएमसीजी और कंजम्पशन का ये फोकस में बना हुआ है, तो इस पर आप नजर रखिए। एक्सपर्ट्स ने आपको रणनीति भी बताई। लेकिन इस बीच बैंक निफ्टी देखिए साढ़े पाँच सौ अंक तेजी से ऊपर आया, एक परसेंट की तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। हम थोड़ी देर पहले हाईलाइट भी कर रहे थे, यहाँ पर सुमित जी ने आईसीआईसीआई बैंक को यहाँ पर आपको नोटिस भी करवाया था, वहां पर आप नजर रख सकते हैं। लेकिन आदित्य, बैंक निफ्टी अब एक परसेंट ऊपर और करीब आधा घंटा रह गया है बाजार की क्लोजिंग को। ये जो मजबूती है कैसी देख रहे हैं आप, आज की क्लोजिंग कितनी इंपॉर्टेंट होगी और जिन्हें एंट्री करनी है उनके लिए भी लेवल्स बताइए, कहाँ एंट्री करें?
देखिए बिल्कुल अभी यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं, यहाँ से भी अभी देर नहीं हुई है, क्योंकि जो बैंकिंग में ऐसा लग रहा है तेजी बस अभी शुरुआत हुई है। ये बाजार का जो करेक्शन था एक बैंकिंग स्टॉक्स के लिए ऐसा लग रहा है अपॉर्चुनिटी की तरह बन के आ रहा है, क्योंकि इतने लंबे समय तक बैंकिंग कंसोलिडेट कर रहा था और अंडर परफॉर्म कर रहा था, बट ये करेक्शन के बाद लीडरशिप ले रहा है, तो मुझे लगता है अभी भी देर नहीं हुई, यहाँ से भी लिया जा सकता है। बैंक निफ्टी फ्यूचर्स को five one two seventy five में बाय कर सकते हैं इंट्राडे के लिए, और स्टॉप लॉस रखना चाहिए फिफ्टी थाउजेंड एट हंड्रेड का, और टारगेट रहेगा फिफ्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेके फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का। तो अभी भी बुलिश नजरिया कायम।
तो दिन के ऊपरी स्तर पर निफ्टी, अब Bank Nifty और अब एंट्री लेने का समय काफ़ी ज़्यादा बीते हफ्ते हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा टूट भी चुका था, आ, काफ़ी गिरावट भी यहाँ पर आई थी अब Bank Nifty में, लेकिन अब निचले स्तरों से मेजर सपोर्ट बनाकर अब यहाँ से रिकवरी लेने की कोशिश, काफ़ी अच्छी बाइंग इस वक्त देखने को मिल रही है Bank Nifty में और इसमें निफ्टी भी अब तेज़ी से ऊपर आया है। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे हम यहाँ पर, आप बने रहिए हमारे साथ। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और अब आगे बढ़ते हैं, हमारे जुड़ चुके हैं राजीव जी, बहुत स्वागत है आपका शो पर। बाजार अपने ऊपरी स्तर पर है और इस बीच एक और इवेंट भी था आज, जीएसटी काउंसिल की अहम बैठक भी थी जिसमें एक एक करके अब घोषणाएं आना शुरू हो चुकी है और खबर आ रही है कि धार्मिक पर्यटन पर जीएसटी घटा दिया गया है, 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है और उसका रिएक्शन भी हम देख रहे हैं कुछ स्टॉक्स में दिखाई दे रहा है। एक बार इंडियन होटल्स देख लेते हैं, वहां पर अच्छी तेजी आई करीब 1% ऊपर। तो जीएसटी काउंसिल की ये जो बैठक हो रही है, आपकी नज़र कहाँ पर है, क्या कुछ अनाउंसमेंट आप सुनना चाह रहे थे और किन स्टॉक्स पर नज़र रखें? राजेश जी, आप अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए। चलिए, उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा हमारा, लेकिन उनसे वापस से कनेक्शन जोड़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन एक बार इंडियन होटल्स पर राय ले लेते हैं। एक, एक सवा परसेंट ऊपर है ये स्टॉक इस वक्त। सुमित जी, क्या सलाह होगी आपकी इंडियन होटल्स पर?
देखिए, इंडियन होटल्स जो है वो अपने 52 वीक हाई के नियर बाय ही ट्रेड कर रहा है। अगर आप पिछले आठ सेशन से दस सेशंस का देखेंगे तो एक कंसोलिडेशन बना हुआ है, लेकिन ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर अभी भी पॉजिटिव है। जिनके पास होल्डिंग है आप यहाँ पे बने रहें। 640 जो रहेगा वो एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह काम करेगा। यहाँ पे हमारे जो टारगेट्स हैं वो करीबन 700 के रहेंगे, तो आप बिल्कुल होल्ड रहिए यहाँ पे।
तो इंडियन होटल्स में बने रहने की सलाह, अपने हाइस के आसपास कारोबार कर रहा है तो बिल्कुल जिनके पास है बने रहे, फ्रेश एंट्री की सलाह इस वक्त आपको नहीं दी जा रही है। अपोलो टायर्स पर ही एक बार देख लेते हैं, ये भी अपने दिन की ऊपरी स्तर पर 512 के पास आ चुका है और अपने हाइस के आसपास ये स्टॉक भी कारोबार कर रहा है। श्रीकांत जी, क्या कोई ट्रेड लिया जा सकता है अपोलो टायर्स में?
अ, बिल्कुल, तो देखिए अगर अपोलो टायर्स की बात करें तो यहाँ पे एक अच्छा खासा करेक्शन हो चुका था और पाँच सौ अड़सठ से जो करेक्ट होते हुए ये स्टॉक अपने लोअर लेवल्स 470 75 के करीब आया था, उसके बाद अभी इसमें वापस से एक बार हायर टॉप हायर बॉटम की सीरीज एस्टैब्लिश हो रही है। साथ ही साथ क्रूड के दामों में जो करेक्शन आया है वो भी इसके लिए हमेशा पॉजिटिव होता है। तो हमें लगता है कि यहाँ पे कुछ हमें शॉर्ट टर्म अपवर्ड एक्टिविटी बिल्कुल देखने मिल सकती है। अ, फिलहाल अगर इंट्राडे चार्ट्स पे इसे देखें तो इसने तकरीबन 499 के करीब डबल बॉटम जैसा फॉर्मेशन बनाया है और अगर तेजी बनती है तो ये स्टॉक कम से कम 530 से लेकर 540 तक के भी लेवल्स दिखा सकता है। तो करंट लेवल से भी लॉन्ग पोजीशंस बनाई जा सकती है, लेकिन यस 498 का हमें स्टॉप लॉस रखना काफी जरूरी है।
98 का स्टॉप लॉस रखिए, करंट लेवल्स पर भी आप खरीदारी कर सकते हैं और जिनके पास है बने रहिए स्टॉक में। अब वक्त है हमारे अगले सेगमेंट का, मार्केट एट थ्री। और गौरव हैं हमारे साथ खबरों का पूरा अपडेट लेकर। गौरव बताइए।
जी हाँ, तो आज सबसे पहले शुरुआत करते हैं एच के साथ, क्योंकि इस कंपनी में कहीं पे इंडिपेंडेंट पैनल जो है वो उन्होंने फॉर्म किया है, क्योंकि वो आइसक्रीम बिजनेस को अलग से रिव्यू करना चाहते हैं। और ये सब इसी बीच हो रहा है जहाँ पे पेरेंट कंपनी जो यूनिलीवर है वो कहीं पे ग्लोबल रिस्ट्रक्चरिंग के बारे में सोच रही है और इसके चलते हमने देखा कि एच में एक अच्छी तेज़ी हमें आज के दिन में देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं ए यू स्मॉल फाइनेंस बैंक की। फिलहाल में ही काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ इस बैंक के लिए है और इसी के दौरान अभी बैंक ने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप फॉर्म की है यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के साथ। इसके चलते हुए जो जनरल इंश्योरेंस प्रोडक्ट है वो बैंक अपने कस्टमर्स को देने वाली है और इसी के साथ साथ यूनाइटेड इंश्योरेंस के जो टच पॉइंट्स है, हज़ार से भी ज़्यादा टच पॉइंट है, उसका भी बेनिफिट बैंक को मिलने वाला है और इसके चलते हुए आज इस बैंक में भी तेज़ी देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं जे एस डब्ल्यू इंफ्रा की, क्योंकि कंपनी के बोर्ड ने कहीं पे जो केपेक्स प्लान था उनका दो हज़ार तीन सौ, two thousand three hundred and fifty nine crore का, वो कहीं पे अप्रूव किया है। इसके चलते हुए हमें कहीं पे दो पोर्ट्स में एक अच्छा एक्सपांशन देखने को मिल सकता है। लगभग जो एक्सपांशन रहने वाला है वो 30 एम टी पी है, जो मिलियन टन मीट्रिक टन है, उससे भी ज़्यादा एक्सपांशन होने वाला है और इसी के चलते हुए इस स्टॉक में भी हमें तेज़ी देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं कुछ फार्मा स्टॉक्स की और सबसे पहले बात करते हैं ग्रैन्यूल्स की, क्योंकि यू एस एफ डी ए का फिलहाल में ही इंस्पेक्शन हुआ था उनके हैदराबाद के प्लांट पे और इसी के चलते हुए कहीं पे 6 ऑब्जर्वेशन जो है वो उन्हें मिले थे यू एस एफ डी ए की तरफ से और इसके बाद इस स्टॉक में आज कहीं पे गिरावट देखने को मिली थी। और आखिर में बात करते हैं सुवेन फार्मा की भी, क्योंकि उसके भी हैदराबाद के प्लांट पर यू एस एफ डी ए का जो इन्फ्लेक् इन, इन, ये था इंस्पेक्शन था वो कंप्लीट हुआ है और इसके चलते हुए जो कंपनी है उसको वॉलंटरी एक्शन इंडिकेटेड ऐसे E R I, E R R मिला है और इसी के बाद हमने देखा कि इसमें भी एक गिरावट देखने को मिली थी। तो खबरों के दम पे इन सब स्टॉक्स में आज एक अच्छा ट्रैक्शन देखने को मिला था। आगे जाके भी इन सब स्टॉक्स में हमारी नज़र बनी रहेगी कि ये जो स्टॉक्स है उसमें से इन्वेस्टर्स को कैसे रिटर्न मिलते हैं।
ठीक है, तो ये तीन बजे का एक्शन पूरा था आपकी स्क्रीन पर। एक काम करते हैं, एक छोटा सा ऑप्शंस का ट्रेड भी आपके सामने रखते हैं, फिर जो हमारे मेहमान पैनल पे आपको दिख रहे हैं ना, इनसे कुछ और ट्रेड समझेंगे और थोड़ा मार्केट का रेगुलेशन भी समझेंगे कि इस समय जो तेज़ी आपको बैंक निफ्टी में दिख रही है करीब पौने छः सौ पॉइंट की। देखो 900 पॉइंट का नुकसान हुआ था सिंगल डे का, 50 परसेंट की रिट्रेसमेंट हो चुकी है बाजार के अंदर। इसमें कुछ हद तक प्रीमियम भी इंक्लूड है, हालांकि बाजार के प्रीमियम एडजस्ट हो रहे हैं, इसलिए आपको फ्यूचर्स में उतनी अच्छी तेज़ी नहीं दिखेगी। एग्जाम्पल बताया तो जैसे स्पॉट बढ़ा हुआ है 542 पॉइंट, फ्यूचर बढ़ा हुआ है 442 पॉइंट, तो 100 पॉइंट का तो प्रीमियम एडजस्ट हो गया। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें नोटिस करने वाली हैं। और इंडिया विक्स भी अब साढ़े छः परसेंट नीचे है। क्या मैं एपिसोड को समझूं कि मार्केट की गिरावट खत्म हो गई है? ये सब चीज़ें जानेंगे, बट उससे पहले एक ऑप्शंस का ट्रेड समझ लो आप। विनय रजानी हमारे साथ जुड़ रहे हैं ऑप्शंस के चैंपियन के लिए। विनय सर नमस्ते, जरा बताइए कौन सा ऑप्शंस का ट्रेड है सर?
जी डिम्पी जी, मेरी तरफ से एफएमसीजी स्टॉक में एक कॉल ऑप्शंस की राय रहेगी। वो स्टॉक है ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज। तो एफएमसीजी सेक्टर ने एक अच्छा मोमेंटम दिखाया है, सुबह से ही काफी स्ट्रेंथ दिखा रहा है, तो प्राइमरी ट्रेंड अप है और ब्रिटानिया भी अच्छे एक कंसोलिडेशन के बाद एक ब्रेकआउट देता हुआ दिख रहा है। तो ब्रिटानिया में हम सितंबर महीने की 6000 की कॉल ऑप्शन जिसका प्रीमियम चल रहा है 90 के करीबन, वो हम ले सकते हैं। स्टॉप लॉस यहाँ पे रिकमेंड करूंगा 52 का और अपसाइड में 150 का टारगेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और इस स्ट्रेटेजी में मैक्सिमम जो प्रॉफिट है वो बारह हजार रुपया पर लॉट हो सकता है और मैक्सिमम जो लॉस रहेगा वो seven thousand six hundred पर लॉट रहेगा। तो मेरी तरफ से ब्रिटानिया की कॉल ऑप्शन लॉन्ग साइड पे ट्रेड की जा सकती है नेक्स्ट एक दो ट्रेडिंग सेशन के लिए।
ठीक है, एच चला, एच के साथ साथ और भी कई एफ एम सी जी प्ले चल रहे हैं। आज एफ एम सी जी का इंडेक्स भी काफ़ी अच्छा है। ब्रिटानिया भी सुबह सुबह नोटिस हुआ था, इसमें फ्रेश लॉन्ग पोजीशंस बन रही थी और आप दे रहे हैं 6000 की स्ट्राइक। स्लाइटली आउट है क्योंकि 5934 ऊपर चल रहा है, आप देख रहे होंगे भाव, और इसके अंदर 6000 की कॉल है। यहाँ तक भी आ जाएगा तब भी आपको एक अच्छा बेनिफिट आ सकता है। नब्बे रुपये की कॉल मिलेगी, बावन रुपये का स्टॉप लॉस है। जब तक सारे रेजिस्टेंसेस पार नहीं होते ना, तब तक आपको लग रहा है कि एफएमसीजी को छोड़ना नहीं चाहिए। और मेरे को लग रहा है विनय ने भी यही बात सोची हुई है, क्योंकि जब तक आप पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार दो सौ, फिर ऊपर से इक्यावन हज़ार, इक्यावन हज़ार दो सौ को फाइनली पार करके क्लोज नहीं करते, तब तक इन एफएमसीजी वाली कंपनीज को ना छोड़िएगा। ठीक है विनय, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. और ये स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी आउट ऑफ टेन नौ लोग डेरिवेटिव्स में इसलिए लॉस करते हैं, फाइनेंशियल डिसिप्लिन ना होने की वजह से, ऑप्शंस के अंदर रिग्रेसली स्टॉप लॉस ना फॉलो करना और बने रहना और उसको ज़्यादा नोटिस ना करना, और ये एवरेज करीब करीब पचास हज़ार का नुकसान की बनती है, इसलिए आप उस कैटेगरी में ना जुड़िएगा, आप उस दस में से इकलौते वही बन जाइए जिसको प्रॉफिट आता है।
खैर हम आगे बढ़ जाते हैं, कुछ कुछ और पोजीशन ज़रा चेक कर लेते हैं आज के मेहमानों से समझ के कि कहाँ कहाँ पे पोजीशंस और ली जानी चाहिए। डेरिवेटिव के सौदे ही पहले लेके आता हूँ मैं। यूनाइटेड स्पिरिट्स आज की क्लोजिंग अच्छी हो रही है, क्या B T S T S T B T करना है? राजा श्रीकांत से आपसे करते हैं, जरा पूछते हैं जरा S T B T या sorry B T S T करना है इसको, यूनाइटेड स्पिरिट्स?
बिल्कुल बिल्कुल, इसे हम लॉन्ग करने की बिल्कुल राय रख सकते हैं। काफी अच्छा एक टेक्निकल फॉर्मेशन बना हुआ है, ओवरऑल ट्रेंड काफी स्ट्रांग है, हायर टॉप हायर बॉटम की सीरीज ये रिज्यूम कर चुका है और आज के मार्केट में जहाँ पे कुछ पुल बैक देखने को मिल रहा है, हमें इस पर्टिकुलर स्टॉक में काफी अच्छा रिवर्सल फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। तो करंट लेवल से अगर लॉन्ग करते हैं तो कम से कम 1600 तक के लेवल्स नजर आते हैं। 1475 का स्टॉप लॉस रखना जरूरी है।
ठीक है, डन। एक शेयर और पता कर लेते हैं जरा स्पीड से। आप प्रोड्यूसर साहब आप ना स्टैम्प भी करते जाना, हाँ स्टॉप लॉस टारगेट वगैरह जहाँ पे भी जैसे बोला जा रहा है वैसे ज़रूर करते जाइएगा, नहीं तो फिर आ, कई बार नहीं अच्छे से पकड़ में आती चीज़। हिंदुस्तान यूनिलीवर के बारे में आई होप चर्चा होएगी होगी कार्यक्रम में। एक और शेयर भी है फेडरल बैंक, मैं सुबह से नोटिस कर रहा हूँ थोड़ा मूवर स्लो है, बैंकिंग का है, थोड़ा डाउनफॉल चैनल में फंसा हुआ है, बट आज का बिल्डअप एग्रेसिव है। इसकी फ्यूचर वाली प्लेट दिखाना फेडरल बैंक की, जहां पर ओपन इंटरेस्ट लिखा होता है। सीरीज़ की अभी अभी शुरुआत हुई है, छः परसेंट का करीब करीब ओ आई एडिशन आज चल रहा है इसके अंदर। फेडरल बैंक, सुमित मूलचंदानी एक बार जरा चेक करना।
डिम्पी जी, यहाँ पे इंट्राडे की जहाँ पे बात की जाए एक पुल बैक का साइन नजर आ रहा है लोअर टाइम फ्रेम पे, लेकिन अगर हायर टाइम फ्रेम पे आप देखेंगे तो अभी भी काफी ज्यादा वीकनेस है। स्टॉक ने देखिए कंटिन्यू लोअर लो के फॉर्मेशंस बनाए हुए हैं, तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा 188 टू 190 का जोन। अगर ये 190 के ऊपर सस्टेन कर रहा है तो फिर एक अपना गैप फिलिंग प्रोसेस कंप्लीट कर सकता है टिल द लेवल्स ऑफ 194। अदरवाइज यहाँ से अगर 188 से रिजेक्शन मिल रहा है तो फिर हमें लग रहा है कि एक न्यू लो की तरफ अप्रोच करेगा, that will be near by the 180 and 170, uh, 170 levels.
ठीक है, एक और चीज़ जब बैंक की बात छिड़ी गई है तो बैंक में आपको बता दूं आईसीआईसीआई बैंक आज कम से कम 50% कंट्रीब्यूट कर रहा है। ये लेवल्स की बात नहीं है, ये कन्विक्शन की बात भी है। अगर आज आईसीआईसीआई बैंक सुबह सुबह आपको पावर नहीं दिखाता तो फिर आपको आज थोड़ा दिक्कत होती। एचडीएफसी बैंक परसेंटेज में एक परसेंट भी नहीं है, लेकिन उसका कंट्रीब्यूशन भी 100 पॉइंट का है। तो मैं सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक और अगर एचडीएफसी बैंक के दोनों के नंबर्स जोड़ दूं तो 400 पॉइंट आउट ऑफ 500, 550 पॉइंट्स की बैंक निफ्टी में से 400 पॉइंट सिर्फ इन दोनों के हैं। ये आपको मैं और थोड़ा एलोबरेट करके दिखाता हूँ। एक बार जरा आप एडवांस डिक्लाइन की रेशियो भी दिखाना, आप सिर्फ एडवांस डिक्लाइन जहाँ पे एफ एंड ओ के शेयर्स भी लिखे होते हैं वहाँ पे देखोगे अभी भी बहुत मेहनत करनी पड़ रही है बाजार को। अभी भी आप देखो 96 शेयर हैं और 80 शेयर हैं, कांटे की टक्कर है। एनएससी के शेयर अभी भी एडवांसेस में कम है, बीएसई के शेयर अभी भी एडवांसेस में कम है, फिर भी Bank Nifty साढ़े चार सौ पाँच सौ पॉइंट ऊपर है और रिकवरी आई है साढ़े पाँच सौ पॉइंट की। वजह वेटेज वाले शेयर थोड़े ऊपर आए हैं और उन्होंने आज इस तरह से मार्केट को निकाला। ये बहुत अच्छा साइन होता है कि वेटेज वाले शेयर उस समय निकल के आए जिस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, और बैंक में अगर आईसीआईसीआई और एचडीएफसी निकल के आ जाएं फिर तो कहना ही क्या। राजेश सर, मैं एक इन्वेस्टर हूं और आईसीआईसीआई बैंक के अंदर इन्वेस्ट करे रखे रखना चाहता हूं, सही शेयर है या इसको बदल के कोई और दूसरा शेयर देना चाहते हो आप?
टर्म के इन्वेस्टर हैं तो बहुत सही शेयर है, आपको इसमें बने रहने।
ठीक है राजेश सर, आपकी आवाज़ मेरे को मैं इतना ही समझ में आया कि हाँ ये सही शेयर है, इसमें बने रहना चाहिए। अभी और कुछ मेरे को समझ में आया नहीं, तो एक काम करते हैं, अभी ना हम आपको ड्रॉप कर रहे हैं एक मिनट के लिए, वापस से आपको ना कनेक्ट करेंगे। देखो सर, आधा अधूरा ज्ञान ना खतरनाक होता है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि आधे अधूरे ज्ञान में जावें, इसलिए पूरी बात जब समझ में आएगी तभी मैं आपसे आईसीआईसीआई बैंक की वापस कॉल लूँगा। मैं इसको होल्ड पे डाल देता हूँ अभी, ठीक है सर। अभी आपको डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ, वापस से कनेक्ट करते हैं एक बार आवाज़ वगैरह सब चेक करके, ठीक जी। आज निफ्टी की क्लोजिंग भी मेरे को काफ़ी बढ़िया से दिख रही है, 24,942 के आसपास है। आप उस मुआयने पर आ गए हैं जिस मुआयने को पहले आप अपना सबसे पक्का दोस्त मानते थे, वही आपका सबसे बड़ा दुश्मन भी हो जाता है बाद में, वो है 25,000 का लेवल। तो 25,000 के आसपास जितना हम क्लोज करेंगे, मान लो कल गैप मिल गया तो आपके पाँव बारह है, तो फिर बाज़ार अभी रुक जाएगा, आपको पुल बैक और भी दिखा सकता है। एक काम करते हैं, जरा एक ट्रेड पता करते हैं। सर मैं 25,000 को थोड़ा एंटिसिपेट कर रहा हूँ। सुमित जी, मैं कोई ऑप्शन का ट्रेड लेके जा सकता हूँ? फ्यूचर का इंट्राडे गेन मेरे पास आ गए हैं, मान लो मैंने आज सुबह दो लॉट प्लस के निफ्टी के, दो लॉट प्लस के Bank Nifty के, तो मेरा इंट्राडे काम हो गया। मैं वो बुक करूंगा, मैं ऑप्शन लेके जाना चाहता हूँ, ले जाऊं सर? पच्चीस हज़ार की कॉल बोलो तो प्लस कर लेते हैं, आप कहोगे तो।
देखिए, अगर मैं यहाँ पे पहले सबसे टेक्निकली बात करूँ तो इंपॉर्टेंट लेवल जो आपने डिस्कस की स्पॉट में 25,000, तो लग, लग नहीं रहा कि अभी भी यहाँ पे ये सस्टेन हो सकता है। इंटरडे का काफी अच्छा मूव आ चुका है, तो यहाँ पे जब 25,000 अगर मेरे को 15 या थर्टी मिनट्स का कैंडल सस्टेन करेगा तो ही मैं यहाँ पे एडिशन करूंगा, अदरवाइज मैं यहाँ पे फिलहाल अवॉइड करूंगा एक फ्रेश अपसाइड का पोजीशन बनाने के लिए।
सर हम भी उसी की वेट कर रहे हैं, बट क्या है ना, मैं थोड़ा एंटिसिपेट कर रहा कि चलो भी ठीक है पच्चीस हज़ार तो आ ही जाएगा, इसलिए मैं कह रहा था कि थोड़ा एक ऑप्शंस का ट्रेड ले लेते हैं। लेकिन आपने बात ठीक रखी है, आप कह रहे हो कि ज़्यादा अग्रेसिव या ज़्यादा एकदम से हीरो बनने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में जब लेवल्स आ जाएँ थोड़ा महंगा खरीद लो, बट कंफर्मेशन आना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, खैर इस सारी तेज़ी के अंदर एक शेयर अभी भी लाल निशान में है, बड़ा शेयर, बट अभी भी एक से डेढ़ रुपये का नुकसान दिखा रहा है। उस शेयर का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज़, वो उनतीस सौ, उनतीस सौ पच्चीस के आसपास फंसा हुआ है। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे। राजेश अग्रवाल आपको बताएंगे आईसीआईसीआई बैंक में उनके क्या टेक है, फिर और मेहमानों से बीटीएसटी ही ट्रेड मिल सकता है शायद, वही पता करेंगे।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। बाजार इस वक्त दिन के ऊपरी स्तर पर, बैंक निफ्टी में शानदार तेजी और निफ्टी भी 24,940 के पास कारोबार कर रहा है। ऐसे में एक शेयर रिकॉर्ड ऊंचाई पर है, वो है श्रीराम फाइनेंस। यूबीएस की काफी पॉजिटिव रिपोर्ट आई, टारगेट्स भी 2915 से बढ़ाकर 3850 का कर दिया है। रिपोर्ट में और क्या, क्या कुछ खास था और तेजी के और क्या ट्रिगर्स हैं, बताने के लिए हमारे साथ जिनय नागर जुड़ चुके हैं। जिन्हें बताइए।
जी तो श्रीराम फाइनेंस डेफिनेटली फोकस में रहेगा। पहला तो अगर हम ट्रिगर्स की बात करें तो पहला होगा यूबीएस का रिपोर्ट। यूबीएस ने बाय रेटिंग दी और उनका जो टारगेट प्राइस है रेज कर लिया है 2915 के टारगेट प्राइस से अब बढ़ाकर कर दिया है 3850 रुपये। तो उन्होंने इसी के साथ प्राइस टू बुक वैल्यू का टारगेट भी अपना बढ़ा दिया है। जो उनका पहला टारगेट था वो था 1.8 टाइम्स का और उसको बढ़ाकर अब कर दिया है 2.2 टाइम्स। और ये जो बढ़ावट हमें देखने मिल रही है ये है हायर ग्रोथ विजिबिलिटी के कारण, जो कि यूबीएस का मानना है आएगी। इसी के साथ कंपनी का जो मर्जर हुआ था उसमें सिनर्जीज जो है वो मर्जर की कंपनी को आगे ग्रोथ में एड करेगी, ये यूबीएस का मानना है। और इसी के साथ एनआईएम कंप्रेशन जो हमें नज़र आ रहा है स्टॉक में, उनका मानना है कि ये ट्रांजिटरी है और आगे जाकर इसमें भी हमें बढ़ावट देखने मिलेगी। इसी के साथ कंपनी का जो नया सेगमेंट है वो की फैक्टर रहेगा कंपनी की आगे की ग्रोथ को लेकर। और इसी के साथ यूबीएस का मानना है कि जो टोटल एसेट क्वालिटी है वो स्टेबल रहेगी और क्रेडिट कॉस्ट, क्रेडिट कॉस्ट का गाइडेंस उन्होंने मेंटेन ही रखा है। अगर हम इसके अलावा दूसरे ट्रिगर की बात करें तो एजेंसीज से हमें रिपोर्ट हुआ था कि श्रीराम फाइनेंस एक बिलियन यूएस डॉलर रेज करने वाला है अगले छः महीनों में। इसके साथ अगर अभी हम स्टॉक ट्रैकर देख लें कंपनी की क्या परफॉर्मेंस रही है तो पिछले एक महीने में हमें 2% का मूव देखने मिला है, बट पिछले छः महीने में 12% और पिछले एक साल में हमें करीब करीब 34% का मूव आते हुए दिख रहा है। और इसी के लिए अगर हम वैल्यूएशंस भी देख लें कंपनी का उसके पीएस के साथ तो हमें काफ़ी सस्ता नज़र आएगा कंपैरेटिवली टू their peers. पहले तो श्रीराम फाइनेंस का प्राइस टू बुक वैल्यू देख ली 12 मंथ्स फॉरवर्ड के तो 2 टाइम्स पर अभी कंपनी ट्रेड करी है। वही बजाज फाइनेंस पाँच, फाइव टाइम्स पर ट्रेड कर रही है और वही चोला फाइनेंस भी हमें करीब करीब 5 टाइम्स पर ट्रेड करते हुए नज़र आ रही है।
बिल्कुल, तो पॉजिटिव रिपोर्ट्स और, और तेजी के ट्रिगर्स और वैल्यूएशंस भी अभी जिन्हें आपको हाईलाइट करके बता रहे थे। जिन्हें थैंक यू सो मच आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए। आदित्य, श्रीराम फाइनेंस रिकॉर्ड ऊंचाई पर है, अगर किसी को एंट्री लेनी हो तो एंट्री लेवल कहाँ पर देख रहे हैं आप?
अ, जी देखिए, इस लेवल पे बाय किया जा सकता है थ्री थ्री टू वन में। स्टॉप लॉस रहेगा थ्री टू थ्री जीरो का और टारगेट रहेंगे थ्री फोर वन जीरो से लेके थ्री फोर फाइव जीरो।
ठीक है राजेश सर, एक बार ज़रा आप बोल के दिखाइए, आपकी आवाज़ साफ़ आ रही है तो फिर आपसे आईसीआईसीआई बैंक वाला एक पेंडिंग है वो पूछना है।
गुड आफ्टरनून जी, अभी शायद आ रही होगी मेरी आवाज।
हाँ अभी आ रही है सर, बेहतर आ रही है। अगर कहीं रोकेगी तो मैं फिर से आपको रोक दूंगा। एक बार ज़रा मेरे को सर आईसीआईसीआई बैंक के बारे में बताइए, मैं एक इन्वेस्टर हूँ, इस फॉल के अंदर मेरे को कुछ शेयर खरीदने थे, आईसीआईसीआई बैंक को मैं खरीद लूँ क्या? पुराने वालों की तो बात ही नहीं है, पुराने वालों के जिस रेट पे हैं उस रेट पे कोई ले ही नहीं सकता अब, लेकिन जो नए वाले हैं जो गिरावट की वेट कर रहे थे उसमें से आईसीआईसीआई बैंक को प्लस करना कितना ठीक है?
देखिए, अगर मध्यम से लंबी अवधि के निवेशक हैं तो मेरे हिसाब से तो ठीक है, क्योंकि कम, अगर बैंक को देखें तो लगातार कई क्वार्टर्स से कंसिस्टेंटली परफॉर्म किया है, फिर वो एलडीआर के पायदान पे हो, एनआईएम्स के हो, या सबसे बड़ी बात है इतने खराब माहौल में भी एनआईआई जो है लगातार ग्रो कर रही है लास्ट तीन चार क्वार्टर से। अगर आप देखो तो वैल्यूएशन सस्ते हैं, टेक्नोलॉजी में अच्छा खासा उन्होंने निवेश किया हुआ है और एक बहुत बैलेंस्ड पोर्टफोलियो है इनका, चाहे वो रिटेल को हो या बिजनेस लोन्स को लेकर के हो। वैल्यूएशन की अगर खास बात की जाए तो 2.8 टाइम्स अगर प्राइस टू बुक भी देता हूं, जो इस तरीके की large cap PSU private sector bank की होनी चाहिए, तो मेरे हिसाब से साढ़े चौदह सौ रुपए के टारगेट आते हैं आने वाले 12 से 18 महीने में। तो मध्यम से लंबी अवधि वाले निवेशकों को यहाँ पे खरीदारी की ही सलाह है।
ठीक है, डन। तो आप ये कह रहे हैं कि मध्यम से लंबी अवधि वाले निवेशक यहाँ पे ज़रूर आ सकते हैं। मार्केट में 500 पॉइंट के बढ़त के बाद एक मिनट के लिए बैंक निफ्टी भी रुका है। आ, जैसे हम पच्चीस हज़ार की तरफ कूच कर रहे थे थोड़ा निफ्टी भी रुका है। मैं ये नहीं कह रहा कि समय मार्केट का ख़त्म हो रहा है इसलिए रुका है, क्योंकि ये लेवल हर्डल के तौर पर भी है इसलिए भी थोड़ा रुका है। पुल बैक की भी अपनी एक मर्यादा है, चलने की भी अपनी एक मर्यादा है और टूटने की भी अपनी एक मर्यादा है, शायद उसी का इस समय पालन हो रहा है। बट अच्छी चीज़ जो आज मेरे को क्लोजिंग में दिख रही है वो है इंडिया विक्स का टूटना, बड़े शेयरों का थोड़ा पार्टिसिपेट करना, दूसरा लेवल्स को रिस्पेक्ट करना, फॉल कॉन्टिन्यूटी फॉल जो होता है ना वो एक डायनामो की तरह होता है, वो फिर फिर रुके नहीं रोके रुकता। तो एक बार अगर आपका घाटा लग जाए किसी वजह से ठीक है, लेकिन अगले ही दिन उसमें रिकवरी अगर आने लग जाए तो समझ लीजिएगा वो वैसी वाली बात नहीं है। ठीक है, तो अभी थोड़ा सा और पेशेंस रखिएगा, एक बार कंफर्मेशन हो जाए तो फिर आप अच्छे अच्छे ट्रेड और पकड़ पकड़ के लेना। कुछ मैं B T S T S T B T के सौदे भी सर से चेक करवा लेता हूँ। श्रीकांत सर आपके पास आ रहा हूँ, पहले ज़रा देख के बताते जाइएगा। बी सॉफ्ट के अंदर आज तेज़ गिरावट है, बिल्डअप भी है सर, ये और टूटेगा क्या बिरला सॉफ्ट?
देखिए, वैसे अगर बीसॉफ्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे हमने काफी वॉलेटाइल एक्टिविटी देखी है पिछले तीन चार महीने में। ये स्टॉक 760 के करीब गया था और 550 के करीब इसने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिए हैं। तो मुझे लगता है कि इसमें अभी भी थोड़ी अनसर्टेनिटी बनी हुई है और अगर इसमें कोई पोजीशन अगर बनानी है तो कोई रिवर्सल फॉर्मेशन भी बनाई जा सकती है। जैसे आपने कहा कि यस, इसमें फॉल हो सकता है, पॉसिबल है, क्योंकि आज की जो ओवरऑल प्राइस पैटर्न जो बना है इसमें वो एक काफी निगेटिव पैटर्न बना हुआ है। तो शायद पॉसिबल है कि हम कम से कम ये स्टॉक वापस से 590 से लेकर 600 के लेवल्स के करीब आते हुए देख सकते हैं। तो इससे बेटर है कि इससे कुछ इसमें राइट नाउ कोई पोजीशन ना बनाए।
ठीक है, ना बनाएं, एक बार इस पे आप छोड़ भी सकते हैं इसको। एक दो पॉइंट मैं आपको और नोटिस करा देता हूँ। देखो, आप अगर आपको लग रहा है कि बिरला सॉफ्ट के अंदर मेरे को पोजीशन शॉर्ट की नहीं बनानी तो फिर लॉन्ग की मत बनाओ, अभी अभी थोड़ा रुक जाओ, ठीक है ना, क्योंकि स्ट्रक्चर इतना डैमेज है, आज डेज लो टेस्ट कर रहा है जबकि मार्केट डेज हाई टेस्ट कर रही है, तो शेयर के अंदर तो प्रॉब्लम है ही ना, तभी तो डेज लो टेस्ट कर रहा है, तो इसलिए रुक जाना चाहिए। इसी कड़ी में आपको मैं एक और शेयर भी दिखाता हूँ, जरा लेके आना एक बार स्क्रीन में, जिसमें वॉल्यूम है सिर्फ वही दिखाऊंगा आपको। हाँ, एक जरा पेट्रोनेट एलएनजी दिखाओ। पेट्रोनेट एलएनजी साढ़े छः परसेंट का बिल्डअप होगा, ओवाई वाली फ्यूचर वाली प्लेट भी दिखाना, और शेयर तीन परसेंट नीचे है, ये भी ऑलमोस्ट डेज लो ही टेस्ट कर रहा है। सुमित मूलचंदानी एक बार जरा इसको भी चेक करो।
डिम्पी जी आज मॉर्निंग सेशन में ही काफी अच्छा है अपना एक लेवल ब्रेक किया हुआ है। देखिए पहले जो रेजिस्टेंस का काम किया था, पिछली बार सपोर्ट का काम किया था, 352 का जो लेवल था वो आज सुबह के सेशन में ही, और आज का अगर आप हाई देखेंगे तो सेम लेवल से ही रिजेक्शन मिला हुआ है। तो बिल्कुल यहाँ पे अभी भी डाउन साइड का कैंडिडेट है, किसी के पास ऑलरेडी होल्ड है तो मैं यहाँ पे एक स्टॉप लॉस दूंगा। अगर किसी के पास स्विंग या फिर शॉर्ट टर्म के लिए हो तो 330 का जो लेवल है वो काफी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। तो डाउन साइड अगर किसी को फ्रेश पोजीशन बनानी है तो यहाँ पे आप बना सकते हैं फॉर द लेवल्स ऑफ 330। अगर 330 ब्रेक हो रहा है तो फिर यहाँ पे 312 का टारगेट भी आ सकता है। तो फिर 330 को आप स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और एग्जिट की सलाह रहेगी वहां पे।
ठीक है, तो ये है सलाह पेट्रोनेट एलएनजी पर। पाँच मिनट रह गए हैं बाजार की क्लोजिंग को। क्विकली कुछ और भी स्टॉक्स पर राय ले लेते हैं। जेके सीमेंट ऊपर है और इसके अलावा कुछ और भी सीमेंट स्टॉक्स आज तेजी में हैं। जेके सीमेंट पे पर्टिकुलरली अगर राय लें आदित्य, क्या सलाह होगी? जे, जेके सीमेंट होल्ड करके जाएं कल के लिए भी?
देखिए, डिस्क्लेमर के साथ चालू करना चाहूंगा, मैंने क्लाइंट्स को आज ही रिकमेंड किया है। स्टॉक का व्यू एकदम बुलिश है, बिल्कुल कल के लिए कैरी कर सकते हैं। एक इकलौता स्टॉक या बहुत कम स्टॉक है जो ऐसी बेरिश मार्केट में भी अपना 52 वीक हाई लगा रहे हैं, तो बिल्कुल स्टॉक में बेहतरीन स्ट्रेंथ है और वॉल्यूम पार्टिसिपेशन भी बहुत अच्छा है।
हम्म, ठीक है, तो ये जेके सीमेंट पर भी बीटीएसटी करने की सलाह। फार्मा स्टॉक में डिवीज लैब भी अपने हाइस के पास कारोबार कर रहा है आज। श्रीकांत जी, अगले लेवल्स क्या देख रहे हैं आप डिवीज लैब पर?
बिल्कुल, तो देखिए यहाँ पे भी ट्रेंड काफी स्ट्रांग बना हुआ है और ग्रेजुअली मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई को जो 5425 के करीब था इसे क्रॉस कर लेगा, क्योंकि ये जो हाइज बने थे वो 2021 में बने थे, अक्टूबर 2021 में। तो उसके बाद एक बड़ा सेल ऑफ आया था और उस बड़े सेल ऑफ के बाद अभी जैसे इसमें सस्टेन्ड रैली देखने मिल रही है और ओवरऑल फार्मा सेक्टर में तेजी बनी है, तो यहाँ पे कोई ऐसा कंफ्यूजन नहीं है कि ये स्टॉक अपने प्रीवियस हाई को क्यों क्रॉस नहीं करेगा। बट येस, ऑलवेज हमें हमारे ट्रेड्स को किसी स्टॉप लॉस के साथ गार्ड करना काफी जरूरी होता है, प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है। तो मैं कहूंगा कि 5175 पे कुछ पोजिशनल लॉन्ग पोजीशन बनाएं और यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा वो हम रखेंगे एट तकरीबन 5050 के करीब का स्टॉप लॉस रखेंगे और टारगेट्स नजर आते हैं मुझे, जैसे मैंने कहा 5400 के करीब के, तो बिल्कुल करंट लेवल से पोजिशनल लॉन्ग ट्रेड लिया जा सकता है।
ठीक है, अब ज़्यादा शेयर्स नहीं पता करेंगे क्योंकि मार्केट क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहा है, तीन मिनट रह गए हैं बाजार की क्लोजिंग के लिए। आज की अच्छी बात और बुरी बात एक बार फटाफट से नोटिस कर लेते हैं। अच्छी बात है कि बाजार डेज हाई पे बंद कर रहा है। फ्राइडे को मार्केट ने डेज लो बंद किया था, तो ये तो एक रिवर्सल का साइन है कि आपको कन्विक्शन आ गई। दूसरा पॉइंट, आज इंडिया विक्स साढ़े छः परसेंट टूटा है, ये दूसरा अच्छा पॉइंट है। तीसरा अच्छा पॉइंट, भले ठीक है रिलायंस नहीं चल रहा है, लेकिन रिलायंस को छोड़कर ज़्यादातर बड़े शेयर्स जिनकी वेटेज है मार्केट में वो चल रहे हैं, तो ये तीसरा अच्छा पॉइंट है। चौथा पॉइंट, मेरे को आज लगता है कि आज एफ I की होल्डिंग में नेगेटिव नहीं आएगा, जो पिछले दो तीन दिन से घट रही थी, पहले बहत्तर से सीधा सिक्सटी एट हुई, सिक्सटी एट से कल सिक्सटी फोर हो गई थी। तो आज स्क्रीन देख के ऐसा लग रहा है कि एफ I की होल्डिंग में शॉर्ट नहीं होगा, या तो लॉन्ग होगा या तो स्टैंड स्टिल होगी। तीस चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आज मार्केट की क्लोजिंग ऐसे मिल जाए और ग्लोबल मार्केट्स ठीक मिल जाएं तो रिकवरी और फास्ट हो सकती है। उस रिकवरी के अंदर आपके क्रिटिकल लेवल्स पार होंगे गैप के साथ, तो जिन्होंने शॉर्ट्स बनाए उनकी रिकवरी में वो फंस भी सकते हैं, ट्रैप भी हो सकते हैं। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट बात होगी आज के नोटिस करने वाली। और छठी इंपॉर्ट पांचवी इंपॉर्टेंट बात कि मार्केट्स के अंदर ये सिलसिला अभी नहीं टूटा कि वो बाइंग ऑन डिप नहीं कर रहा, वो बाइंग ऑन डिप कर रहा है, भले वो थोड़ा एग्रेसिव शॉर्ट कर रहा है, लेकिन बाद में जो बाइंग आ रही है वो ये सिलसिले को अभी भी कायम रखे हुए है कि बाइंग ऑन डिप्स अभी भी आप इसको कर सकते हैं, ये तब्दील नहीं हुआ रहा है सेल ऑन राइस के अंदर। तो कम से कम ये अच्छी अच्छी चीज़ें हैं जो मैंने आपको नोटिस करा है। बुरी चीज़ ये है कि लेवल्स में आज हम कमज़ोर हैं, आज हम रिकवरी तो कर रहे हैं लेकिन रिकवरी का एग्रेशन उतना फास्ट नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं। एडवांस डिक्लाइन की रेशियो ख़राब है, आप सामने देखो 970 और दिख रहा होगा पंद्रह सौ छियानवे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ना केवल ये चीज़ें हैं बल्कि एक और चीज़ भी मेरे को दिख रही है कि अभी भी हम ग्लोबल मार्केट्स के अधीन हैं।
कल मान लो थोड़ा भी नेगेटिव हो गया तो हमको फिर नीचे जाना पड़ेगा और फिर से हमारी मशक्क़त इसी चीज़ पे आकर रुक जाएगी। हमारी अपनी कोर स्ट्रेंथ चेक करने के लिए भी हमको एक से दो दिन लगेंगे। तो कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं मार्केट के अंदर जो बिल्कुल ग्रे एरिया के अंदर हैं और कुछ हद तक आज का मार्केट का मोमेंटम भी काफ़ी अच्छा भी माना जाएगा। तो ये कैलकुलेशंस के ऊपर है, आप किसको कितनी वेटेज दे रहे हैं और कितनी नहीं दे रहे हैं। फिलहाल 50 सेकंड बाद मार्केट बंद होगा। मैं आपको टॉप गेनर्स बता देता हूँ मार्केट में आज जिन्होंने हेल्प की। नो डाउट आज आईसीआईसीआई बैंक का योगदान काफ़ी अच्छा था बैंकिंग में, आज एचयूएल का योगदान काफ़ी अच्छा था एफएमसीजी में, आज आईसीआईसीआई बैंक के साथ एचयूएल दो हो गए। इसके अलावा आईटीसी का योगदान था एफएमसीजी के अंदर, इसलिए आज एफएमसीजी का इंडेक्स बाकायदा डेज हाई बंद हो रहा है। ब्रिटानिया भी आज करीब डेढ़ परसेंट ऊपर जाके बंद हो रहा है। अगर मैं पहले पाँच से छः काउंटर्स देख रहा हूँ जहाँ पे परसेंटेज गेन है, उसमें एचयूएल, आईटीसी, ब्रिटानिया ये तीन शेयर मिलते हैं out of five to six share, इसलिए एफएमसीजी का इंडेक्स आपको दो परसेंट ऊपर मिलेगा। एचयूएल ने ना केवल आज तेजी दिखाई बल्कि साल का हाई भी टेस्ट किया है। डिविस लैब ने साल का हाई टेस्ट किया है। आज जो शेयर कमजोर है, जिसने सेक्टर को भी कमजोर किया है, वह है ऑयल मार्केटिंग का, ऑयल वाली कंपनी का। एक्चुअली मैं एनर्जी बोलूँगा, ऑयल मार्केटिंग भी नहीं बोलता, एनर्जी स्टॉक्स का। उसमें ONGC नीचे गया, बीपीसीएल नीचे गया, ये दोनों शेयर्स ने आज नुकसान दर्ज किया है। टेक महिंद्रा भी आज आईटी कंपनी में से परसेंटेज में टूटने वाला दो परसेंट शेयर बना। और ग्लोबल मार्केट्स में जब भी चिंता थोड़ी भी खड़ी होंगी तो मेटल्स को थोड़ा बहुत नीचे जाना पड़ेगा, उसमें से टाटा स्टील लीड कर रहा है आज एक परसेंट के लॉस के साथ। ठीक है आदित्य, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आज समय दिया आपने। सुमित मुलचंदानी शुक्रिया आपका भी, राजेश सर और श्रीकांत आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much. Aditya आपसे कर रहे हैं शुरू, कोई स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर?
जी, जो भी हमने स्टॉक्स डिस्कस किए उसमें मेरी कोई पोजीशन नहीं है, पर क्लाइंट्स को सजेस्ट की है ट्रेड्स।